Hello everyone, welcome to my channel medicine expert review में आपका स्वागत है। आज हम ग्लूकोबे टैबलेट के बारे में स्टडी करेंगे, यानी कि acarbose tablet जो कि एक एंटी डायबिटिक ड्रग है। ये उसकी बॉक्स पैकेजिंग है। यहाँ पे अगर हम देखें तो ये जो मेडिसिन है वो शुगर कम करने की दवा है। जब भी किसी पेशेंट को शुगर की बीमारी होती है तो ये जो टैबलेट है वो ले सकते हैं। जब भी शुगर लेवल 200 से अधिक हो जाता है तब ये जो मेडिसिन है वो हम ले सकते हैं कि type2diabetes में यूज़ होती है। तो चलिए सीखते हैं कि आज हम क्या-क्या कंटेंट सीखेंगे। Basic of medicine, use of medicine, label study, working and mechanism, dose of medicine, price of medicine, side effects, warnings, pregnancy category and drug drug interactions. तो ये जो सारे चैप्टर्स है वो आज हम ग्लूकोबे के बारे में स्टडी करेंगे। तो चलिए सबसे पहले बेसिक से स्टार्ट करते हैं कि ग्लूकोबे यानी कि acarbose जो टैबलेट है वो एक एंटी डायबिटिक क्लास से बिलोंग करती है। It is alpha glucosidase inhibitor. ये जो ड्रग है वो अल्फा ग्लूकोसिडेस इनहिबिटर की ड्रग है, यानी कि उसका काम क्या है, it is use to treat manage condition of type2diabetes. Type2diabetes की जो कंडीशन होती है वो उसे मैनेज करती है। अब यहाँ पे हम देखें तो जो उसका ब्रांड नेम है वो ग्लूकोबे है। जो ब्रांड नेम है वो किसने दिया है, बेयर जाइडस PHARMA ने दिया है। उसका जो सॉल्ट कंपोजिशन है वो acarbose है। उसकी स्ट्रेंथ है 50 M G and also twenty five M G में भी अवेलेबल रहता है। नाउ हम देखें अब कंपनी uh, के बारे में कि ये जो GLUCOBAY 50 tablet है उसे मैन्युफैक्चर कौन करता है, Bayer Zydus pharma private limited जो कंपनी है वो उसे मैन्युफैक्चर करती है। Bayer Zydus pharma is a joint venture between Bayer and Zydus Cadila in India. ये कंपनी है वो दो कंपनी का फ्यूजन है, बेयर एंड जाइडस, दोनों कंपनी मिला के बेयर जाइडस PHARMA नाम दिया हुआ है, जिसका हेड ऑफिस है थाने यानी कि महाराष्ट्र में। अब यूज़ के बारे में देखें कि ये जो टैबलेट है वो हम कब यूज़ कर सकते हैं। ये जो टैबलेट है treatment and management of diabetes type two, type two की जो diabetes होती है यानी कि शुगर लेवल जो 200 से अधिक रहता है उस कंडीशन में यूज़ कर सकते हैं। हाई ब्लड शुगर रहता है और या फिर आप कोई भी ऐसी एंटी डायबिटिक जो दूसरी ड्रग है उसकी कॉम्बिनेशन में भी ये जो टैबलेट है acarbose जो उसका कंपोजिशन है वो आप ले सकते हैं। Now label study पे आते हैं कि अगर लेबल स्टडी को हम समझे तो यहाँ पे उसका ब्रांड नेम दिया हुआ है GLUCOBAY 50, ये उसका ड्रग कंपोजिशन है। acarbose बेयर जाइडस PHARMA का लोगो दिया हुआ है। एंड यहाँ पे है ये जो टैबलेट है प्रिस्क्रिप्शन ड्रग है, यहाँ पे उसकी ट्वेल्व बाय टेन की टैबलेट अवेलेबल है। ये जो टैबलेट है वो अनकोटेड टैबलेट है एंड फिफ्टी एम जी जो उसका कंपोजिशन है वो दिया हुआ है, कंपनी की मैन्युफैक्चर डिटेल्स दी हुई है एंड शेड्यूल एच की ड्रग है, यानी कि विदाउट प्रिस्क्रिप्शन के बगैर ये जो ड्रग है, ये जो टैबलेट है वो प्रिस्क्राइब नहीं की जाती है। अब इनर साइड से देखें तो ये एक स्ट्रिप पैकेजिंग में अवेलेबल है एंड अनकोटेड टेन टैबलेट के पैक में आती है। Now working में समझे तो ये जो टैबलेट है वो वर्क क्या करता है, यह मेडिसिन हमारी बॉडी में कार्बोहाइड्रेट्स के डाइजेशन को डिले कर देता है। ऐसा होने पर ग्लूकोज का जो एब्जॉर्प्शन है वो स्लो हो जाता है। साथ में जो हमारी बॉडी में स्टार्च है उसका जो शुगर में कन्वर्जन होता है उसे वो प्रिवेंट करता है। ओवरऑल ग्लूकोज कम बनेगी एंड शुगर कंट्रोल रहेगी हमारी बॉडी में। तो ये उसका वर्किंग था। Now dose के बारे में स्टडी करते हैं कि एडल्ट डोज जो है वो 50 M G orally three times a day, दिन में तीन बार हम ले सकते हैं 50 एम जी का dose and do not use in high dose. ये जो टैबलेट है वो हाई डोज में यूज़ नहीं करनी है। Now video के बीच में मैं आपको बताना चाहती हूँ कि हमारा एक मेडिसिन कोर्स है जो उसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ से जाके हमारा ये जो कोर्स है वो परचेस कर सकते हैं। ऐसी ही मेडिसिन रिव्यू या फिर आ, कोई ऐसी ड्रग्स है जिसके बारे में आपको जानना है तो वहाँ पे बहुत सारी ड्रग्स की इन्फॉर्मेशन दी हुई है, तो आप डायरेक्टली वहाँ से हमारा जो कोर्स है वो परचेस कर सकते हैं। यहाँ पे व्हाट्सएप नंबर दिया हुआ है तो इसके थ्रू डायरेक्टली आप हमें कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। नाउ अब हम हमारे टॉपिक पे वापस से आते हैं कि ये जो टैबलेट है उसकी प्राइस क्या है। इसकी प्राइस जुलाई 2023 की है रुपीज़ 162 ऑफ 10 टैबलेट्स, जो कि 50 एम जी में अवेलेबल है। अब साइड इफ़ेक्ट्स देखते हैं कि ये जो टैबलेट है वो क्या साइड इफ़ेक्ट्स देती है। फ्लूटिलेंस यानी कि गैस इश्यू, यानी कि पेट फूल जाना, ग्रोवलिंग इन स्टमक यानी कि स्टमक में ग्रोवलिंग होना, यानी कि जो मोशंस हो रहे हैं वो होना, स्टमक पेन रहता है, देन एब्डोमिनल क्रम्स रहते हैं, उसके बाद फीलिंग ऑफ फुलनेस रहता है, जो स्टमक है उसमें हमें रहता है कि जो गैस के कारण जो फुलनेस रहता है वो होता है, देन डायरिया की प्रॉब्लम रहती है। तो ये जो सारी है वो साइड इफ़ेक्ट्स है। अब वार्निंग के बारे में देखें कि क्या-क्या वार्निंग है जो कि हमें ध्यान में रखनी चाहिए। अगर आपको किडनी डिसऑर्डर्स है या फिर लिवर डिसऑर्डर्स है, अल्सरेटिव कोलाइटिस रहता है, then Crohn's disease and large hernia in intestine. अगर यहाँ पे हम देखें तो इंटेस्टाइन का ये जो पोर्शन है वो लार्जर है, यहाँ पे जो पेट का पोर्शन है वो फूला हुआ है, तो ये जो सारी प्रॉब्लम रहती है वो हर्निया की रहती है एंड अल्सरेटिव कोलाइटिस में यहाँ पे इन्फ्लेमेशन हो जाता है कोलाइटिस के एरिया में। तो, तो ये जो सारी कंडीशन है उस कंडीशन में हमें GLUCOBAY 50 tablet को अवॉइड करना है कि इस कंडीशन में हम ध्यान रखें कि हम ये जो टैबलेट है वो ना लें। अब प्रेगनेंसी कैटेगरी को देखें, According to FDA Glucobay 50 की प्रेगनेंसी कैटेगरी बी है, जो कि प्रेगनेंसी एंड लैक्टेशन यानी कि ब्रेस्ट फीडिंग के दौरान हम ये जो टैबलेट है वो ले सकते हैं। अब आ, इस टेबलेट की ड्रग ड्रग इंटरेक्शन क्या रहेगी, यानी कि acarbose जो उसका सॉल्ट कंटेंट है उसके साथ ये जो टैबलेट है वो लेनी है कि नहीं लेनी है, कि लेने से आ, क्या ड्रग ड्रग इंटरेक्शन रहती है। तो चलिए देखते हैं कि कौन कौन सी ड्रग है जिसके साथ acarbose जो उसका कंपोजिशन है वो रिएक्ट करेगा। यहाँ पे है metformin, digoxin, neomycin, insulin, cholestyramine, lipase, amylase and charcoal. तो ये जो सारी ड्रग्स है उस ड्रग के साथ ड्रग ड्रग इंटरेक्शन रहती है। तो हमें खास ध्यान रखना है कि acarbose tablet जब हम ले रहे हैं तो ये जो टैबलेट है, ये जो ड्रग्स है वो हम अवॉइड करें। तो हमें खास ध्यान रखना है कि ये जो acarbose है उसके साथ हमें ये जो ड्रग्स है वो अवॉइड करना है। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो आपको ये वीडियो भी अच्छा लगेगा। तो आप ये बॉक्स में दिया हुआ जो वीडियो है वो ज़रूर से देखें। ऐसे ही मेडिसिन के रिव्यू के बारे में अगर आपको स्टडी करना है तो आप हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारी जो ऐप है वहाँ से आप हमारा कोर्स को भी परचेस कर सकते हैं। Thank you for watching my video.